जून जो वोटिंग का समय नजदीक आ रहा है, चुनावी गहमागहमी भी बढ़ रही है। हमारे साथ अपनी पार्टी के अध्यक्ष Altaf Bukhari साहब हैं। बुखारी साहब, चुनाव तो नजदीक आ रहे हैं, लेकिन अभी भी पार्टियों में आने जाने का सिलसिला जारी है। आज आप ताज मोहिउद्दीन साहब को अपनी पार्टी के साथ जोड़ रहे हैं।
नहीं देखिए, बुनियादी तौर कंसोलिडेशन देख रहे हैं, कहाँ कैसे आ, सीट निकाली जाएगी और वही सपोर्ट कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं, उड़ी से मैं खुद वरना दूसरी सीट लड़ रहा था। Let me make it very clear. मुझे लगा कि नहीं, तो जीत के भी तो छोड़नी है, तो पहले ही क्यों ना किसी और को मदद करें ताकि दो सीटें हो जाए, एक और एक दो हो जाए।
तो किस तरीके का माहौल देख रहे हैं? जमात इस्लामी ने कल बुगाम में एक बड़ी रैली की।
बहुत अच्छा, मैं मुबारकबादी देता हूं लोगों को, मैं मुबारकबादी जमात इस्लामी को भी देता हूं हिम्मत की। इसी को तो सच की सियासत कहते हैं। आज तक पर्दे के पीछे पीडीपी को जिताते रहे, आज सामने आके पता लगेगी कि कितना दम है उनमें। बहुत अच्छा किया उन्होंने।
पीडीपी का नाम आपने
Altaf Bukhari तो रोज आपको कहता था यही बात कि पीछे से नहीं आगे से सबको लाएंगे, जो भी आएगा आगे से आएगा।
आपने पीडीपी का नाम लिया। पीडीपी की तरफ से, महबूबा मुफ्ती की तरफ से ये आरोप लगा कि bjp की बी टीम के तौर पर अपनी पार्टी के साथ फेल होने के बाद अब अवामी इत्तेहाद पार्टी यानी इंजीनियर की पार्टी को bjp सपोर्ट कर रही है, क्योंकि उनके पास इतना
महबूबा जी, महबूबा जी की पार्टी को दिल्ली रिवाइव कर रही है। राम माधव जी स्पेशली उनकी जमात को वापस जिंदा करने के लिए जम्मू कश्मीर आए। उन्होंने जितने भी आपने ज्वाइनिंग्स देखी पिछले दिनों में हुई, वो राम माधव साहब ने कराई। क्यों राम माधव साहब और bjp का चोली चोली दा, चोली दा, बिल्कुल मैं कहता हूं चोली दामन का साथ है।
बहुत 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 बड़ी बात आप कह रहे हैं,
Altaf Bukhari सच बोलने से नहीं डरता है। Altaf Bukhari, मैंने कहा अल्ताफ वो तो है ही, अब है ही।
बहुत बड़ी बात आप ये कह रहे हैं कि फिर से bjp पीडीपी के,
कब कब टूटा था, कब टूटा था? ये तो आप लोग प्रेस वाले तोड़ते हो किसी दिन। हमने तो पहले दिन से कहा है भी, यहाँ पहली टीम नेशनल कॉन्फ्रेंस है दिल्ली वालों की, bjp दूसरी टीम पीडीपी है। उन खानदानों से बाहर दिल्ली कब निकली?
यानी आप ये यानी आप ये कहना चाहते हैं कि अभी पीडीपी और bjp साथ है।
कभी भी नहीं निकली। बिल्कुल, और क्या है? आ, आ, आप आप पता नहीं क्यों डरते हो सच बोलने से। हम तो नहीं डरते हैं सच बोलने से, हमें तो हमें तो सच की आदत है।
तो कैसे देख रहे हैं आप फिर चुनावी नतीजों को कैसे देख रहे हैं? क्या Congress
चुनाव चुनाव चुनावी नतीजे सबको चौंका देंगे, आप उसका इंतजार करो।
क्या होगा?
लोगों के नुमाइंदे होंगे, आप इसकी परवाह नहीं करो। कितनी भी bjp कोशिश यहां करे जम्मू कश्मीर के लोगों को बांटने की, वो कामयाब नहीं होंगी। Congress का करे वो कामयाब नहीं होंगे। यहाँ अल्टीमेटली स्थानीय लोगों की हुकूमत बनेगी।
आपने लोकसभा चुनाव में bjp का समर्थन देने की बात की थी की थी लेकिन आप आप bjp का ही विरोध कर रहे हैं।
हमने तो हम हाँ नहीं नहीं सुनिए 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 सुनिए, हमने उसी से सबक सीखा कि लोगों को नफरत कितनी है उस पार्टी की यहाँ।
हमने पौने पाँच लाख वोट उन्होंने मदद ऑफर की थी हमें, जो पहाड़ी समुदाय को उन्होंने दिया था। अल्टीमेटली हमने देखा जम्मू कश्मीर के लोग वोट देते नहीं हैं उनको, नफरत है। हाँ, हमें मैसेज बड़ी क्लियर हुई, हमारा न किसी पार्टी के साथ सपोर्ट देने का इरादा है, ना सपोर्ट लेने का इरादा है।
तो अगर एक एक हंग असेंबली आई तो Altaf Bukhari कहाँ जाएंगे?
हाँ, असेंबली की बातें छोड़ दो, ये पूरी असेंबली होगी, आपको क्यों आपको क्यों लग रहा है?
शुक्रिया। तो ये थे Altaf Bukhari जिनका ये कहना है कि पीडीपी ही bjp की बी टीम है और राम माधव यहाँ पे आकर पीडीपी को फिर से जिंदा कर रहे हैं और जो असेंबली होगी उसमें किंग मेकर की भूमिका खुद Altaf Bukhari निभाएंगे। कैमरामैन अरशद हुसैन के साथ आसिफ कुरैशी, ABP NEWS, श्रीनगर।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.